हाय एवरीवन, मैं Sushmita Tripathi स्वागत करती हूँ आप सभी का 7 minute tricks, जो कि हिस्सा है Unacademy का। 7 minute tricks इस चैनल पे हम लोग को डेली सुबह और शाम में सात बजे सात मिनट की ट्रिक मिलती है, जिसको हम लोग याद कर सकते हैं। अलग-अलग सब्जेक्ट्स की होती है। अभी हम लोग जीके के बारे में बात करने वाले हैं। जीके में Article 19 से जुड़ी हुई जितनी भी स्वतंत्रताएं हैं इनको याद करने की ट्रिक देखेंगे। पहले देख लेते हैं Article 19 और इसको कर्टेल कब किस केस में किया जा सकता है, किस क्लॉज के अंडर, ये देख लेंगे। Article 19 देखो यार, बेसिकली क्या है, बहुत टाइम से हम लोग के ऊपर जो है राज किया गया था, हम लोग गुलामी किए थे, तब ऐसी चीजें नहीं थी कि आपको बहुत अधिकार मिले, ठीक है। Article 19 आया जो तरह तरह के अधिकार, तरह तरह की स्वतंत्रता देता है हम लोगों को। कहा जाता है कि ये पार्ट थ्री का बैकबोन होता है, ठीक है। दो तरीके से आप लोग देख सकते हो। एक तो जो है एक पार्ट में आपको देगा कि अलग-अलग आपके सिटीजन्स को जो है अधिकार दे रहा है, राइट दे रहा है, ठीक है। वहीं जो इनका अपना अगला पार्ट हो जाता है उसमें ये क्या करता है, अगले पार्ट में ये आपका बेसिकली उनको कर्टेल करने के लिए स्टेट के पास पावर्स होते हैं, वो होता है, ठीक है। तो यही पढ़ने वाले हैं कि किस में कौन सा राइट होता है, कर्टेल को भी कैसे कर्टेल करता है, ये भी डिस्कस करते चलेंगे साथ में, ठीक है। तो सबसे पहले देख लो 19 A B C D E G, इनको याद करना हमें। ए में जो आप लोग कहते हो फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन, बोलने की आज़ादी होती है, है ना। 19 बी में आप लोग कहीं भी असेंबली बना सकते हो विदाउट आर्म्स के पीसफुली। 19 सी के हिसाब से आप लोग एसोसिएशन ट्रेड यूनियन सब फॉर्म कर सकते हो। 19 डी कहीं भी आप लोग अपने देश में जा सकते हो, आने जाने की आपको पूरी आज़ादी है। 19 ई कहीं पे भी बसने की रहने की आपको आज़ादी मिल रही है। 19 जी जो भी चाहे आप उस प्रोफेशन की प्रैक्टिस कर सकते हो। इसके लिए ये नहीं कहा जाता है कि ये ऑक्यूपेशन के लिए आपका ये जेंडर होना ज़रूरी है, ये कास्ट होना ज़रूरी है, ये सारी कोई भी आपके ऊपर दबाव या किसी भी तरीके की रोक नहीं लगेगी, ठीक है। तो वही चीज़ें आपके सामने लिखी हुई हैं। अब ज़रा हम लोग देखते हैं, इसी को हिंदी में देख लो भाई, ये हमारे सामने हिंदी में भी लिखा हुआ है, ठीक है। 19 ए की बात करें तो 19 ए जो होता है बेसिकली इसमें रहता है बोलने की आज़ादी, ठीक है, लेकिन स्टेट इसको भी कर्टेल कर सकती है। 19 क्लॉज 2 के अंदर इनको क्या करती है, कर्टेल कर देती है। अगर कभी भी ऐसा लगता है कि गलत है, हार्मफुल है, तो कर्टेल किया जा सकता है। अगला हम देख रहे हैं 19 बी। 19 बी में सभा, यानी आप लोग पीसफुली कहीं भी असेंबल हो सकते हो बिना किसी आर्म के। लेकिन अगर आप लोग कुछ भी ऐसा करते हो जिसमें आप लोग पीसफुली असेंबल नहीं हो या गलत मकसद से असेंबल हो रहा हो तो वो गलत होता है। इस केस में राज्य जो होती है ये Article 19 क्लॉज 3 का यूज करके और उसको क्या कर सकते हैं, उसको डिस्पर्स कर सकती है। सीआरपीसी 129 के अंडर इसको डिस्पर्स कर दिया जाता है अगर ऐसा कोई भी हार्म देखने को मिलता है। इसलिए ज़रूरी है कि आप लोग जब भी ऐसे असेंबल हो रहे हो तो S I P sovereignty integrity public order को फॉलो करो, तभी असेंबल हो सकते हो, वरना गलत है। नाइनटीन नाइनटीन सी, नाइनटीन सी में ये होता है कि आप लोग चाहो तो आराम से एसोसिएशन ट्रेड यूनियन फॉर्म कर सकते हो, लेकिन आपको अपने ध्यान में Sovereignty, integrity, public order, morality, इसको ध्यान में रखना होगा। अगर आप इसमें से किसी भी चीज़ को हार्म करते हो तो स्टेट आपके ऊपर 19 क्लॉज 4 का यूज करके और उसे कर्टेल कर सकती है, ठीक है। 19D, 19D में आप लोग कहीं भी आ जा सकते हो। इसको लाया गया था ताकि लोगों के अंदर, अ, देशभक्ति जगह थोड़ी और अपने देश के बारे में जान सके, नेशनैलिटी और जगह थोड़े राष्ट्रवाद हो सके, एक एक कोने में जा सके, ठीक है। तो इस केस में जो है 19D आपको ये अधिकार देता है कि आप कहीं भी पूरे देश में आ जा सकते हो। लेकिन अगर आप लोगों के आने जाने से कभी भी ऐसा लगता है कि आने जाने से किसी भी जनरल पब्लिक को या कहीं की किसी ट्राइब को किसी भी तरीके का नुकसान है, तो स्टेट जो है Article 19 क्लॉज 5 का यूज़ करके और जो है आपके इस राइट को क्या कर सकते हैं, कर्टेल, यानी आप पे दबाव बनाया जा सकता है या आपके ये अधिकार लिया जा सकता है कि आप इस, इस पर्टिकुलर जगह नहीं जा सकते हो। अगला 19 ई है, ये बसने और रहने की आज़ादी देता है, यानी कि आप कहीं भी रिसाइड कर सकते हो। इंटरनल बैरियर जो होते हैं ना, जो आप लोगों के इधर से उधर बैरियर्स लगे हुए हैं, उसको ख़त्म करता है, ठीक है। अब ये जो है 19 क्लॉज 5 के अंडर ही इसको भी क्या करती है, इसको भी खंडित करती है, कर्टेल कर देती है इस अधिकार को। 19 जी इसमें है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी तरीके के प्रोफेशन को प्रैक्टिस कर सकता है, ये आपका 19 जी में दिया होता है। ये नहीं रहता है कि आपको ये वाले जेंडर हो गए, ये वाले कास्ट हो गए, यही लोग इस काम को करेंगे, वो कोई भी कर सकता है, ठीक है। अगर ऐसा नहीं करते हो तो इस केस में जो स्टेट है Article 19 क्लॉज 6 का यूज करके उसको क्या कर सकती है, खंडित कर सकती है, ठीक है। तो ये हमारे हो गए सारे के सारे अधिकार, उनको कैसे कर्टेल करते हैं। अब देखो जरा देखते हैं इसकी ट्रिक क्या है। ऐसा देश है मेरा जहां बोलने के लिए सभा है, संघ है, आने जाने, बसने रहने और व्यापार करने की पूरी आज़ादी है, ठीक है। अब देखो ये याद रखो, ऐसा देश है मेरा जहां, इतना याद रखो। Freedom of speech expression 19A, assembly 19B, trade और यूनियन 19C, आना जाना एक दूसरे के से, ठीक है, कहीं भी आ जा सकते हो 19D, बसना रहना रिसाइड कर सकते हो 19E, और व्यापार प्रोफेशन प्रैक्टिस कर सकते हो 19G, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इसको याद कर सकते हो, आपको आजीवन याद भी रहेगा, कोई परेशानी भी नहीं होने वाली है, ओके। तो याद रखिएगा ट्रिक का सबसे अच्छा तरीका क्या है, ऐसा देश है मेरा जहां बोलने के लिए सभा है, संघ है, आने जाने, बसने रहने और व्यापार करने की पूरी आज़ादी है। 19A, B, C, D, E, G. मुझे लगता है बहुत आसान था, आराम से याद होने वाली चीज़ होगी आपकी, है ना। नाउ अगर आपको सेशन पसंद आया तो सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर देना अगर अभी तक ना किया हो तो, और बगल में घंटा दिखता होगा इसको दबा देना ताकि आपको सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलती रहे। आप मुझे अगर फॉलो करना चाहते हो तो Bankers Way channel पे आप लोग आ सकते हो और मुझे फॉलो कर सकते हो। सुबह सवा पाँच बजे आप लोगों को एमसीक्यू की क्लास मिल जाएगी करंट अफेयर।
शाम में सॉरी सुबह छः बजे आपको करंट अफेयर्स लाइव मिल जाएगा, ठीक है? तो यहाँ आप मुझे फॉलो कर सकते हो। Unacademy पे आप लोग Sushmita Tripathi से मुझे फॉलो कर सकते हो, ठीक है? और अगर आपको कोई भी कोर्स लेना है Unacademy का तो आप लोग कोड यूज़ कर सकते हो AVP10। इस कोड को यूज़ करोगे तो टेन परसेंट ऑफ हो जाएगा। इसके साथ ही साथ जो भी कोर्स में लगाना चाहते हो सब में लग सकता है। Thank you everyone for watching the session. फिर मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए thank you, take care, love you, bye bye.